मतलब लेस्टर हमेशा माईकल से एक कदम आगे चल रहा है पुलिस ने चारों तरफ से हम लोग को घेर लिया है तो जल्दी से आसे निकलना पड़े को और तुम लोग यहाँ देख रहे हो इतनी जल्दी गाइस यहाँ पे इतनी जादा फोर्स आ गई तो और गईस सामनी के साइड यहाँ पे ब्लाक कलर के लिमो से नहीं है पूरे एक सेकेंड गाइस तुम लोग यहाँ देख रहे हो यह तो मिलिटरी का करनल और ट्रेवर लेस्टर यहाँ पे है माईकल की पूरी की पूरी फैमिली को इसने उठा लिया है पूरी फैमिली को किड्नाप कर लिया माईकल की टीम बापस आ चुक है और अभी माईकल बहुत जादा स्ट्रॉंग हो गया है तो पिछलोल एपिसोड को हम लोगे ने यहीं पे आन किया था और अभी माईकल अपने घर पे आ चुक है माईकल की पूरी की पूरी टीम बापस आ गई है और माईकल की फैमिली भी एकदम सेफ है और अभी हम लोगे ने लेस्टर के साथ बहुत ही बुरी तरीके से पंगा ले लिया है वैसे लेस्टर ना माईकल को फसाने ले गया था लेस्टर चाहता था कि यार माइकल वाइट हाउस पे जाके लो सांटोस के वियाईपी और मीडिया के सामने ये जाके बोलते कि उसने प्रेसिडेंट को खतम किया है ताकि माइकल बहुत बुरी तरीके से फज़ जाए पर वहाँ पे डगन वोस और गोल्ड माफिया ने हीरो वाली एंट्री मारी सब को खतम कर दिया और बाद में इंडिया डोन ने माइकल की फैमिली को भी बचा लिया सभी मेर हमारे टीम बहुत जादा खतनाक है बाकियार अभी हमारी पूरी की पूरी टीम बापस आ चुकिया है मतलब लेस्टर की तो लोसांटोस में बैंट बजने वाली है उसको हम लोग बहुत पूरी तरीके से मारेंगे बाकि तुम लोग यहाँ पर देख सकते हो अपनी पूरी की पूरी टीम फोन पर बात कर रही है ये लोग अपने गैंग के बंदों को बुला रहे है आज हम लोग माइकल के घर पर बहुती तगड़ी सिक्योरिटी लगाने वाले हैं ताकि माइकल के घर में कोई भी ना घुष पाहे और हम लोग लेस्टार और उसकी टीम की बैंड बजा दे तो गाइस बहुत जादा हमजाने वाले हैं इस लिवड़ी को पूरा देखना वड़े कोई के लाइक सुरू कर देना बाकिया मुझे पता है अवाज थोड़ी इको हो गया फिर बैंग्राउंड अलग लग रहा है क्योंकि अभी मैं अपने घर पे नियू मैंने कहीं और पे सिफ्ट कर लिया है अगर तुम लोग को जानना है तो यार मेरे ब्लॉगिंग वाले चानल को सब्स्क्राइब जरू कर लेना ब्लॉग जाके देखा करो उसका लिंक डिस्कुप्चिन में आजकल मैं रेगुलर ब्लॉग्स डाल रहा हूँ वो भी काफी बढ़िया वाले बाकि यार अभी हम लोग को इंतजार करना होगा यहाँ पर ही अपने गयां के बंदों को बुला ले उसके बाद आदे से जादा बंदों को हम लोग यहाँ पर लगाएंगे और मैं तो सोच रहा हूँ कि यार फ्रैंकल और इंडियन डॉन को माइकल के घर पर ही रखूँ और मैं जाके लेस्टर से निपटूँ बाकि माइकल की फैमली भी आर काफी जादा खुश है क्योंकि वो लोग बहुत टाइम बाद अपने घर पर वापस आ गया है और एक सेकेंड ये लोग है काँ पर तुम लोग यहाँ पर देख रहो ये तो लोग आराम से रिलेक्स कर रहे है क्योंकि इनको बताए क्यार माइकल की टीम बापस आगे अभी कुछ नहीं होने वाला और मैं घर बापस आई गया है तो यार करेले का चूस पीना तो बनता ही है बहुत टाइम से माइकल ने करेले का जोसी नहीं बिया तो एक काम करते हैं फटाबट से पहले उपर के साइड चलते हैं हम लोग कपड़े वगिरा चेंज कर लेते हैं यार मैं बहुत टाइम से बहार से कपड़े खरीद रहा था अभी जाक्यार से कपड़े वगिरा चेंज पर आज में से लेकम कर लेते हैं तो बाद काम करते हैं में उसके बाद नीचे सμεप लेतों तो अब ही मैंने कड़े वगेरा चेंज कर लिया है और हम लोग पड़ा पड़ से यहां से निकलते हैं और आज मैंने बहुत टाइम बाद भाई पयानी सूट पहन है और सूट पहन के मैं कल बहुत साथा बढ़ तो फटड़ से चलते हैं और अपनी टीम से बात करते हैं क्या उनके गयां के बंदे कितनी देर में आ रहे हैं .... एक सेकेंड यार, सामने की साइड यहाँ पे गोल्ड माफिया के बंदे आचे गया, तो लोग यहाँ पे देख रहे हो, यार इसने तो बहुत सारे बंदे को बुला लिया, और बाहर के साइड गाड़िया भी खड़ी हुई है, तो फट अब उट से बाहर चल के चेक करते हो, यहाँ पे डगण बॉस कड़ा है, और डगण बॉस ने भी आर अपने बंदों को बुला लिया, डगण बॉस ने भी आर काफी सारे बंदों को बुला है, और एक सेकेंड यार, ये बंदे थोड़ी जाने पे चाने नहीं लग रहे हैं, ये तो मुझे किसी और की चाहिए माइकल के घर के लिए बाकि अभी काफी सारे बंदे आ गए और अभी मैं काम करता हूँ फटा बट से मैं सबको अपनी पोजिशन पे लगा देता हूँ वैसे हम लोग माइकल के घर पे और भी बहुत सारी सिक्योरिटी लगाएंगे और फ्रैंकल को तो मैं बोल दूँगा कियार वो यहीं पे रहे जब तक मैं उसको फोन ना करूँ तो अभी मैंने पूरे के पूरे घर के अंदर सिक्योरिटी को लगा दिया यहाँ पे जितने भी बंदे थे पूरे के पूरे घर के अंदर अभी मैंने लगा दिया है और अभी घर में कोई नहीं घुस सकता है और अगर किसी ने भी घुसने की कोशिश की तो ये बंदे उसको चोड़ने वाले नहीं है तुम लोग यहां पर देख रहे हो बाहर से तुम लोग नसर डालो दो बंदे मैंने बाहर के साइट लगा है और अंदर तो भाई बंदे भरे बड़े हैं बहुत जादा सेक्यूरिटी वाले बंदे हैं और सब के पास तना वेपन है मैंने इनको बोल रखा है कि यार जैसी कोई दिक्कत हो सीधे वेपन निकाले और गोलिया चालाना स्टार्ट कर दे बाकी बात में मैंने पट लूँगा तुम लोग यहां के साइट देखो नीचे के साइट में यहां पे भी बंदे लगा रहे हैं चुकि माइकल का गर्यार काफी बड़ा है पीछे से भी कोई आ सकता है इसलिए यहां पे भी सिक्यूरिटी वाले है आगे के साइट भी सिक्यूरिटी है और माइकल के घर के अंदर भी बंदे है मतलब अभी अपने कोई भी टेंशन ने ने की जरूत ने है बाकी इंडियान डॉन और फ्रैंकल को मैं यहीं पे रखने वाला हूँ और मिलिटरी कनल ने भी गन निकाल रहे है मतलब वो भी माइकल के घर पी रहेगा और एक सेकंड यार इंडियान डॉन के बाई शाहिदा भी किसी का तो कॉल आ रखा है और वो किसी से बाचीत कर रहा है तो मैं काम करता हूँ फटा बट से बात करता हूँ और पता करता हूँ तो भी हमारी इंडियान डॉन से बात हुचेगह और इंडियान डॉन बूल रहे हैं उसने अपनी सिक्योरिडी का इंतसाम करे लिये और वो कुछी देर में लोसांटो सिटी पहुचाएंगे और उसने भई खतरनाग वले बोडिगार्ट्स मंगाया है तो माइकल बिल्कुल भी टेंशन ना ले हैं माइकल के फैमली अभी एकदम सेफ है और हम लोग लेस्ट और उसकी टीम को छोड़ने वाले नहीं है और साती सात इंडियन टॉन ने वैपन का इंतजाम कर लिया है क्योंकि अभी हमारे पास बहुत जादा सिक्यूरिटी के बंदे तो हो चुके हैं पर हमारे पास खतरनाग वले वैपन नहीं है तो Indian Dawn बोल रहे हैं कि अगर हमारे पास खतरनाक वले वेपन भी आ गया है तो Leicester और उसकी टीम को खतम करना बहुत जादा आसान हो जाएगा और Indian Dawn ने वेपन्स को मंगा भी लिया है तो अभी हम लोग जा रहे हैं सीधे डॉक्स पे और खतरनाक वले वेपन लेकर आएंगे हम लोग अपनी सारी के सारी सिक्यूरिटी को अभी मिनी गन और आर्पीजी देने वाले हैं तो अगर कोई भी अटैक करता है तो हमारी सिक्यूरिटी उनकी बैंट बजा दे बाकी मैं एक काम करता है गोल्ड माफिया डगन बोस मिलिटरी करनल और फ्रैंकल को बोल देता हूँ कि वो लोग घर पही रहे हम लोग जल्दी से वेपनस लेकर आते हैं तो अभी मैंने डगन बोस और गोल्ड माफिया से बाचीत कर लियो और अभी मैंने इनको समझा दिया है कि यार मैं और इंडियन डॉन डोक्स पे जा रहे है खतरनाक वले वेपन लेने और वो लोग घर पही रहे और अगर कोई भी दिक्कत होती है तो सबसे पहले मैंने को कॉल करें और अगर कोई घर में घुसने की कोशिश करता है तो उसको छोड़ना नहीं है उसको खतमी कर देना है वैसे भी न हम लोग को लेश्टर से जाधा डर ने की जरूत नहीं है च्skyोकि लेश्टर को सब्मज में आ चुक है कि माइकल न अब अकेल आरी है माइकल की पूरी की पूरी टीम वापास आ गई है तो लेस्टर को भी अब हम लोग से काफी जाधा डर है तो एक काम करते हैं फटा बट से डॉक्स की दरब चलते हैं और चलके वो घदनाक व vacation से लेकर आते हैं वैसे यह रास्त आना उपर से दिखा रहा है बट कोई दिक्केत की बात ने है यहां से काफी जादा बास है और यह रही वो लोकेशन तो एक काम करते है गाड़ी को हम लोग यहां पे लगा देते हैं अब ही हम लोग को वेरा उसके अंदर जा रहा है वो बंदा हम लोग को अं और गेट है भाई अंदर जाना पड़ेगा मतलब इस बंदे ने बाहर एक गराज जैसे बना दिया है ताकि किसी को पता ना लगे मुझे लगता है कि यहां पर यह इलीगल वैपन से इल करता है तो यह काम करते हैं फटाबट से अंदर चलते हैं तो अभी हम लोग उसके वेरा यहां पर यहां पर यह इलीगल वैपन से इल कर रहा है तो अभी इसने वैपन को जुपा के रखा है पर आपने को तो पस वैपन खरीदने हैं तो मैं काम करता हूं फटाबट से बात करता हूं और यहां से वैपन से लेकर चलते हैं तो अभी मेरी इस बंदे से बाचीत हो ग जलते हैं, माइकल को कोई भी वेपन चाहिए, तो इसको call करके order कर दे, ये लो सांटोस के बाहर से भी वेपन बंगा सकता है, तो ये चीज काफी बढ़ी है, अगर अपने को वेपन चाहिए होंगे, तो मैं इसको call कर दूँगा, और advance में payment कर दूँगा, ये हम लोग को वेपन मिल जाएंगे, तो फड़ाबट से एक काम करते हैं, हम लोग यहां से बाहर चलते हैं, तो अभी हम लोग वेराउस से बाहर आचेके हो, और यार ये ना सही में garage जैसा लगता है, अगर कोई नया बंदा आ गया न, तो उसको पता ही नहीं लगेगा, कि यार इस gate के पीछे ब वेपन का इंतिजार कर रहे हैं, और अभी ये बंदा है और ये बता रहे है यार माईकल के वेपन इस वाले ट्रेक के अंदर है, तो माईकल इस वाले ट्रेक को ले कर चले जाये, और ये लोग ना illegal weapon बहुती साई तरीके से से बाहर है, ये तो एक कूड़ेगर ट्रक है, किस जाता हूं भाई एक तो यह ट्रक बहुत साथ हेवी चलता है और अगर मैंने तेश से चलाए रहा तो पीछे से इंडिया डॉन टपक जाएगा तो मुझे थोड़ा अराम से चलाना है तो यह काम करते हैं फटावुट्स अपने मेंशन पे चलते हैं और चलके और सिक्योरिटी को खतरनाग वले वेपन्स देते हैं तो अभी हमनों खतरनाग वले वेपन लेकर माइकल के घर पे जा रहे थे और अभी मेरे पास फ्रैंकल का कोल आयो और फ्रैंकल बता रहे ही कियार माइकल के घर पे मिलेटरी आ चुकी है पूरे के पूरे घर को मिलेटरी ने घेर लिया है तो माइकल फटा फट से घर पे आ जाए तो मैंने फ्रैंकल को बोला है कियार मिलेटरी से लड़ना नहीं है वो लोग बस थोड़ा सा इंतजार कर ले हम लोग कुछी देर में आ रहे हैं क्योंकि अग पकड़ नहीं सका ना लो सांटोस के पुलिस पकड़ सकी इसलिए लेस्टर ने अभी अपना दिमाग लगा कर इस बार मिलिटरी को भेजाए तो मिलिटरी वाले माइकल के घर में घुज गए तो बहुत एककाद हो जाएगी बहुत सारे के सारे सिक्यूरिटी के बंदों को भी खतम कर देंगे और हमारी टीम को भी नुकसान पहुचाएंगे तो जल्दी से आर माइकल के घर पे चलते हैं और चलके मिलिटरी वालों से बाचीत करते हैं तो अभी हम लोग माइकल के घर के पास पहुचने वाले और यहाँ में में बंदे भागते हुए नजर आ रहे हैं मुझे लगता है कि यार जरूर यहां पे गोलिया चल रही है और अभी हम लोग माइकल के घर पे तो पहुचने वाले हैं पर मैं यह ट्रक माइकल के घर नही तो वो लोग पक्का इस ट्रग को अपने साथ लेकर चले जाएंगे इंडिया डॉन पटाबट से मेरे पीछे और किसी के उपर गोली नहीं चलानी है फटाफट से आगे चलते हो और एक काम करते हो ना पहले मैं गर निकाल लेता हूं क्योंकि यहां पे ना मुझे कुछ ना गाडिया खड़ी हुई है उसने सीधे ले जाके गाडियों में टक्कर मार दिया एक काम करते हैं फटाबट से गन को अंदर करते हैं और घर के अंदर चलते हैं यहां में बहुत सारे मिलिटरी वाले बंदे हैं अभी तक किसी ने देखा नहीं है चुप चाप से अंदर के सा साइट चलता हूँ, मिलिटरी का करनल तो सामने के साइट खड़ा हुआ है, बाकी सारे बंदे नजर नहीं आ रहे हैं, बाकी सारे कहां गए, एक सेकंड यह सारे के सारे यहां गेट पे खड़े हुआ है, तो मिलिटरी वाले यार लड़ाई करने तो नहीं आया, क्योंकि अगर यह लड़ने आये होते, तो अब तक माइकल के घर पे इन लोग ने अटैक कर दिया होता, यह लोग यहां पे शाहिद हम लोगों से बाचीत करने आये, मैं काम करता हूँ, फड़ा बट से मैं आगे जाता हूँ, और यह लोगों से पता करता हूँ, क्यार आखिरकार यह करनल को लेने आये है, तो मैंने लोग उन से बोला यह लोग यहां पर आय को हाँ, इनको लेस्टन ने तो नहीं भी होचा, तो यह लोग बोल रहे हैं, क्यार इनको किसी ने नी भेजा, यह गौर्मेंट की तरफ से आये है, और मिलिटरी करनल को अपने साथ ले कर जाएंगे तो मैंने लोग को बोले कि यार ये लोग military colonel को यहाँ पे हाथ भी नहीं लगा सकते तो यह यहाँ पे मिरेको धमकी दे रहा है यह बंदा बोल रहा है कि अगर Michael ने military colonel को ले जाने के लिए मना किया या फिर इनके उपर attack किया तो पूरे Los Santos की force यहाँ पे आके attack करेगी और Michael के सारे बंदों को खतम कर देगी पूरी team को खतम कर देगी Michael Los Santos की force से लड़नी सकता है तो यार अभी ना इसकी मेरेको बात माननी होगी वेसी ये बंदा बोल रहा है कि यार ये लोग military colonel को कोई नुकसान नहीं पहुचाएंगे बस military colonel इनके prison में रहेगा मतलब military वालों की jail में क्योंकि अभी तक proof नहीं होआ है कि military colonel ने president को खतम किया है और अगर Michael military colonel को बचाना चाहता है तो Michael सबूत लेकर आए और military colonel को बचा ले तो मैं काम करता हूँ फटबट से military colonel से बात करता हूँ और पता करता हूँ क्यार हम लोग को क्या करना चाहिए तो अभी मेरी military colonel से बात चीद होगे तैयार हो गया है और Military Colonel बोल रहा है कि अगर Michael इसको बचाना चाहता है तो जल्दी से जल्दी Leicester के खिलाब सबूते करा है और Military Colonel को बचा है एक बार हम लोग ने प्रूफ कर दिया कि अगर Military Colonel है President को नहीं बारा है तो Military Colonel को बचा भी लेंगे और उसको उसकी पावर मिल जाएगी उसको पोस्ट मिल जाएगी और ये दुबारा से लोसान्टोस का Military Colonel बन जाएगा तो अब ये काम करते हैं फटबट से बार के साइड चलते हैं और इन लोग से बात करके Military Colonel को अब लोग यहां से भेशते हैं की ले घखरा से ले मिल आएगी wordt लोगा मिल जाएगी लाएगी की ले बा跳े राएगी अभक मिल लेवागी तो अब हम लोग ने यहां से मिलिटरी करनल को भेज दिया और मिलिटरी करनल को जो लोग लेने आयते ना वो लोग मैरी वेदर के बंदे तो मैंने लोगों से पुछा है किया रहे वो लोग यहां से जा चुका है हम लोग को कैसी भी करके उसको बचाना पड़ेगा और अच्छा रहे यार मिलिटरी करनल यहां से चला गया अभी वो सेफ रहेगा वहां पे उसको कोई दिक्कत नहीं होगी बस हम लोग को यह प्रूफ करना है सबूत लेकर आने है कियार मिलिटरी करने President को नहीं मारा था Military Canal उसको बचाने गया था उसके बाद Military Canal को उसकी Post बापस मिल जाएगी और एक बार yaar Military Canal की Post बापस आ गई फिर तो हम लोग को काफी जादा घलब कर सकता है तो मैं काम करता हूँ फटा बटस हम लोग यहाँ से निकलते हैं और चलके किसी से बादचीत करते हैं एरपोर्ट पे और कोई ना कोई हमारी हेल्प जरूर करेगा वहाँ पे CCTV कैमरा होते हैं कोई ना कोई यार महाँ से फोटेज निकाल के देगा तो शायद हमारी हेल्प हो जाए तो मैं एक काम करता हूँ अपने साथ मैं आपे इंडियन डॉन को लेकर जाता हूँ बाकी गोल्ड माफिया डगनोस और फ्रैंक टिल को यहीं पे रहने देता हूँ क्योंकि घर की सिक्योरिटी भी बहुत जादा जरूरी है तो अभी मैंने इन तीनों को समझा दिया है अब यह लोग माइकल के घर पे ही रहने वाले हैं पाकी फटा फटस हम लोग यहां से निकलते हूँ और जाने से पहले यार मैं वैपन के ट्रक को तो लेकर आ जाओ मैं ट्रक को तो भूली गया भाई मैंने उसको यहां पे खड़ा किया था फोरा भाई वैपन से भरा होँ ट्रक एक काम करते हैं इसको ना माइकल के घर के अंदर लगा देते हैं और मैं फ्रैंकल को बोल दूँगा कियार सारे के सारे वैपन को निकाल के अपने सिक्यूरिटी को देते क्योंकि इसके अंदर काफी सारे वैपन से हैं फटा फट से इसको लेकर चलो और Indian Dawn भी आ रहा है एक काम करते हैं इसको भी बठा लेते हैं अब जल्दी है चल्दी है चल्दी है फटा फट से भाई ट्रक के अंदर बैट जो हमारे पास जाधा टाइम नहीं है हम लोगों जल्दी जल्दी से यहां से निकलना पड़ेगा तो चल भी बहुत जाधा ख़ता नाक रहा है तो एक काम करते हैं फटा फट से इसको अंदर लेकर चलते हैं और इसके अंदर से सारी के सारे वेपन्स निकलवाते हैं तो अभी मैंने ट्रक को अंदर के साइट खड़ा कर दिया है और मैं फ्रेंकिल को बोल दूँगा कि यार इस गाड़ी को तो मैंने बाहर निकाल आई नहीं बहुत टाइम से घर के अंदर ही खड़ी है और ये गाड़ी ना कई बार डिस्ट्रॉय हो गई है पर हर बार माइकल इस गाड़ी को रेपैर करा लेता है क्योंकि माइकल को ये कार बहुत जाधा पसंद है तो एक काम करते ह पहले चलके हम लोग उनसे बाचीत करने बाले हैं शायद वो हमारी यहां पर कुछ हिल्प कर पाएं क्योंकि एरपोट की सिक्यूरिटी में बात कर नहीं बढ़ेगी तब ही हम लोग यहां के कैमरास बगेरा को चेक कर सकते हैं तो मैं एक काम करता हूँ फटबट से माइकल क पहले लेकर आते थे जब माइकल के पास कार शोरूम था और एक सेकेंड यार अभी तो हमारा वेराउस यहां पर खाली पड़ा हूँ है एक काम करता हूँ फटबट से महन लोग को कॉल करता हूँ और जल्दी से महन को यहां पर बुलाता हूँ तो अभी मैंने अपने बंद बंद पड़े हैं अपने सारे बिजनेस बन पड़े पर कोई दिक्ट की बात नियाए बहात जल्दी हम लोग सारके सारे बिजनेस स्टार करेंगे वढ़ लोसांटो फट हमने फिर से अपने प्रेसिडेंट की जान बचा रहे थे 108 के बंदों ने प्रेसिडेंट को घतम किया है तो अभी इस बंदे ने यार एरपोर्ट की सिक्योरिटी से बात कर लियो और अभी हम लोग को बता लगया है कि यार उस दिन का सारे का चारा डेटा सारे की सारे फोटेज को डेलीट कर दिया है और इन लोग को भी नहीं पता है कि यार डेलीट किस ने किया है पर हम लोग को बता है वो डेटा लेस्टर ने डेलीट करा होगा लेस्टर यार इतना बड़ा हैकर है इतना काम तो असानी से कर सकता है तो airport से अर्ण हम लोग को कुछ भी नहीं पता लगा अभी हम लोग को हैंसे निकलना पड़ेगा मैंने नोग को वैसे लगा दिया है काम पे मैंने इनको बोला है क्यार अगर पता लगा पाएं तो कैसी भी पता लगा हैं क्यार एरपोर्ट पे अगर उस दिन कौन-कौन बंदे काम करे थे किसी ने भी देखा हो कि आरशोट के बंदों ने प्रेसिरेंट को खतम किया है मिलिटरी का गर्नल और माइकल ने नी तो अभी अपने ये दोनों बंदे काम पे लग गया है अगर इनको कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है तो ये माइकल को कॉल कर देंगे बाकि अभी अपने को यहां से निकलना पड़ेगा फटाबटस हम लोग यहां से चलते हैं तो अभी हम लोग इरपोर्ट से माइकल के घर पे जा रहे थे और अभी मेरे पास मिलिटरी बेस से कॉल आया और मिलिटरी वाले बोल रहे हैं कि यार वो लोग कुछी दिर में माइकल के घर पे पहुच जाएंगे मिलिटरी करनल को लेने मिलिटरी करनल को मिलिटरी बेस में रहना बहुत जादा ज़रूरी है वहाँ पे जाके वो surrender कर दे तो मैंने उनको बोला है कि यार military वाले तो कुछ देर पहले मेरे घर पे आये ते और military का अणल को अपने साथ में ले गए तो वो लोग बता रहे है कि यार military में से तो कोई आया ही नहीं है और गाइज अभी मैंको समझ में नहीं आ रहा है यार फूरी की पूरी फोर्स आई थी तो मैंने उनको बूला कि यार मिलिटरी वालों ने ते मैरी पैदर वालों को मिलिटरी करनल को लेने भेजा था तो वो लोग मनाग कर रहे हैं जार उनलोग उनने किसी को नहीं भेजा और वो लोग Maryweather को क्यों भेजेंगे अभी Michael को समझ नहीं आ रहा है कि ये चल क्या रहा है मुझे कुछ दिर पहले तक ऐसा लग रहा है कियार military cannell अभी एकडम सेफ है वो military base में जाके एकडम सेफ रहेग वहाँ उसको कोई दिक्कत नहीं होगी पर यहाँ तो कुछ और ही होगी यार मिलिटरी कनल तो मिलिटरी बेस ही नहीं पहुचा मिलिटरी वालों ने जब किसी को ने भेजा तो वो लोग आई कहां से थे और मैरी वेदर वाले भाई मिलिटरी कनल को लेकर क्यों जाएंगे में को लग रहा है कि ये पूरा का पूरा लेस्टर का प्लान है और लेस्टर नहीं भाई मिलिटरी कनल को किटनाप कर वा है मुझे नहीं बता लेस्टर मिलिटरी कनल को किटनाप क्यों कर वा रहा है मुझे लगता है कि साही लेस्टर को ऐसा लग रहा है कि अगर माइकल ने ये प्रूफ कर दिया कि मिलिटरी करनल ने प्रेसिरेंट को नहीं मारा है तो मिलिटरी करनल को उसकी पावर मिल जाएगी और मिलिटरी करनल कुछ भी कर सकता है लोस आटोज में military channel के पास बहुत साथा power होती है इसी लिए lecester उसको kidnap कर पा रहा है तो guys मेरे को कैसे भी कर गया है जार military channel को ढूदना होगा मैं काम करता हूँ run for not it से पेले gaar डी को side लगाता हूँ और military channel को call करता हूँ तो ओभी हम लोगे ने military channel को call किया था और उसने हमारा phone भी उठा लिया और military का अनल बता रहा है कि यार Maryweather के बंदे उसको military base में नहीं लेके करें वो लोग अपने base में लेकर गए और उसको उन लोग ने kidnap कर लिया है तो Michael फटा फट से महां पे आ जाए क्योंकि कि वो किसी से phone पे बात कर रहे है कोई उसको महां पे लेने आ रहा है तो मैं एक काम करता हूँ फटा फट से dogs की तरब जाता हूँ क्योंकि military कानल बता रहा था कि Maryweather के बंदों ने उसको dogs पे रखा है फटा फट से चलते हैं और अभी ना में एक भी Maryweather के बंदे को नहीं छोड़ूँगा चुकि अभी मैंने उनके उपर भरोसा किया था मुझे लगा उनको military वालों ने भेज़ा है पर वो लोग military करनल को kidnap करके ले गा है और इसका बदला तो मैं उनसे लेकर रहूँगा तो एक काम करते हैं फटा बट से पेले dogs पे चलते हैं और चलके military के करनल को बचाते हैं तो guys अभी हम लोग dogs पे बहुत चुके हैं और अभी हम लोग जा रहे हैं सीधे Maryweather के base पे और अभी मैं सीधे घुसते ही गोलिया चलाने वाला हूँ मैंने Indian Dawn को समझा दिया है Indian Dawn तो गन लेकर ही बैठा है और तुम लोग सामने देख रहो हैं यहां पे यहां पे तो भाई military की गाड़िया खड़ी हुई हैं जो Michael के घर पे गए थी तो एक काम करते हैं पेले गाड़ी को यहां पे उतारते हैं और तुम लोग देख सकते हो मैंने launcher दे रखा है वाई मैं किसी को छोड़ने वाला नहीं हूँ सबको बहुत ही बुरी तरीके से मारूंगा क्योंकि इन लोगों ने यहां पे Michael से जूट बोला तुम लोग सामने के साइट देख रहो यहां पे Maryweather के बंदे आ रहे हैं आजो बिटा जितने भी बंदे आओगे सारी के सारे बहुत ही बुरी तरीके से मरे तुम्हारी तो ऐसी कि दसी मैं अभी यहां पे किसी को नहीं छोड़ने वाला यहां पे सबको बहुत ही बुरी तरीके से मारूंगा और इंडिया अंड़ो आज़ो बिटा आज़ो और इन लोग ने यहां पे गेट खोल दिया अगर यह लोग यह वाला गेट टिंग खोलते तो आज तो में इस गेट को तोड़ी देता कोई भी आज मेरे हाथ से बचने वाला तेरी तो ऐसी किता सी भाई इसको तुम्हें निकल यहाँ से भाई इन सबको तुम्हें हाथ से ही खतम कर दूँगा मेरी वेदर में से एक भी बंदा नहीं बचने वाला और एक सिकंड बाहर से भी कुछ बंदे गोलिया चला रहे है एक मिनट तुमारी तो ऐसी किता से निकल भाई यहाँ से जा का पे रहो यहाँ देखो यहाँ पे एक बंदा खड़ावा है इन्हें तो मैं लॉंचर से बहुत बोरी तरीके से मारने वाला हूँ आजो बेटा आजो जितने विएँ न तुम सारे के सारे आजो और एक सिकंड नि और भी बंदे आप यह सारे के सारे बंदे ना लेस्तर के गहने पर मायकल के घर गहते और दोग को पहले से बता दा क्यारे इन्याम मिलेटरी वाले मिलेटरी करल er यह तब ही इन dieses वाला प्लान बनाया और ये सारी बात इनको पता कैसे चल रही है पका मिलिटरी में से भी कोई ना कोई मिला हुआ है भाई लेस्टर के साथ तब ही वो लेस्टर को इतनी सारी इंपोर्मेशन दे रहे नी तो लेस्टर को पता ही नी चलना चाहिए यार कि मिलिटरी वाले कर देना है और एक सेगंड ये बंदा कौन है इसके अंधर तो зах Scheun अंदर मैंने आगी लगा दी और लिए लिए पीछए से गोल या चलके यह गोली यह जला रहा रहा ह किसी को नहीं 플 लोगों सब को मार नहीं यहाँ यहां पे ज अबरबबबब फॉप से अंदर के इसाइट जाना है और अंदर से फिसमें एक यहां से जल पर यहां पर बंदी आ जाया AND spot a जुक है नीचे हो नीचे के साइड देख रहे हो पाकि इंटियन डॉन और मिलिटर के कररेल मेरे पीछे-पीछे आ रहे हैं सबको बहुत बुरी तरीके से मारूंगा और तुम लोग सामने के साइट देख रहे हो गाई क्यों लोग भाई फेले से पुरा इंतजार कर रहे है हमारा क्यों माइकल नीचे आएगा उसके बाद के मेरे उपर अटैक करेंगे पर मुझे पता है कि यार यह लोग कहां कहां पर खड़े कि सी को नहीं छोड़ने वाला सबको बहुत ही बुरी तरीके से मारूंगा तुम लोग भी चल्दी अल्दी से आजाओ यार हम लोग को भी यहां से फटा फट से निकलने हैं बस यहां पर पुलिस ना आ जानी तो बहुत जादा गड़ी हो जाएगी और तुम लोग आगे के साइट देखरो वहां तक बंदे खड़े हैं यह बहुत ही नीदी मुझे लग रहा है मिनीगन की उतनी रेंज नहीं है यहां से निकलते हैं मैं इक काम करता हूं न फटा बट से मैं इनलों की गाड़ी लेता हूं और जल्दी से यहां से निकलता हूं मेरको अब यह उन लोग का इंतजार करना पड़ेगा और सामने से गोलिया चल रही है यहां तुम लोग देख रहे हो गाईस यहां पर बहुत सारी गाड़ी है और जो गाड़ी मैं Michael की लेकर रहा है तो वो तो मैंने कोई नजर ही नहीं आ रही है Michael की family care शायद यहां से गाइब हो गई मैं मैंको बाहार चल के देखना पड़ेगा और मुझे रखता है क्यार यहाँ पे और भी Merryweather के बंदे आ गए क्योंकि अंदर के साइट जितने भी बंदे थे मैंने सब को खतम कर दिया है अब यह सारे के सारे बहार से आ रहे है यह भी बहुत बुरी तरीके से मरने वाले है कोई दिक्कत की बात नहीं है आजो बिटा जितने भी आओगे मैं किसी को नहीं छोड़ने वाला इनसे अपना बदला तो लेक करी रहूंगा और यह तो भाई किसी और काई ट्रग है एक सिकंट मेरे टीम के बंदे आ रहे है तो यह दोनों यहाँ पे आ चुके है मेरे को बस अभी गाड़ी का इंतजाम करना है और यहाँ देख रहो फाइर बिर्गेट के गाड़ी तो आई पर यह लोग रुके नहीं सीधे यहाँ से भाग्या और सामने के साइड भी मैरी वेदर के और भी बंदे आ चुके हैं यहाँ पे इनकी गाड़ी गई थी ना जल्दी से गाड़ी का इंतजाम करना है तो वहाँ से गाड़ी आ रही है यह काम करते हैं इस वाली गाड़ी को चीनते हैं इन बंदों को जल्दी से निकलते रही तो ऐसे कि दसी अब यह काम करते हैं फटबट इस वाली गाड़ी को लेते हैं और यहां से निकलते हैं यह बुलट प्रूफ गाड़ी है तो स्यायद यह थोड़ी देर तक टिक जाएगी बस इस गाड़ी मैं आगना लग जब चलदी बैटो चल्दी बैटो चल्दी gefallen से दूप साथ बंदे है अब मिलिटरी करना जल्दी पीछ एक पीछ के साइड है यार हम जल्दी से यहां से निकलने बहुत साही है अभी कोई डेंचेन लेनिया है military channel सबको समाल लेगा वाई एक एक बंदे को चुन के मारने वाले हैं अभी आजाओ जिसको आना है कोई दिक्कत नी है अभी कोई अपना पीछा भी नी करने वाला है अगर कोई पीछे भी आया है ना मैं उसको भी नी छोड़ने वाला हूं उसको भी बहुत ही बोरी तरीके से म कोई हम लोग जा रहे हैं military base military kernel को छोड़ने क्योंकि उसका वहीं पे रहना काफी जादा सेफ रहेगा और मैं कैसे भी कर गया यह प्रूफ कर दूँगा कि military kernel ने वाई कुछ भी नहीं किया है जो भी किया है वो लेस्टर ने किया है और अगर मैं military kernel को और military base लेका नहीं कोई दिक्कत नहीं होगी और military वाले उसको security भी देंगे पर जल्दी से जल्दी मैं प्रूफ कर दूँगा सारे के सारे सबूत इखटे कर लूँगा और Leicester को Los Santos में रहने नहीं देना है चाहे कुछ भी क्यों ना हो चाहे तो यह काम करते हैं military base चलते हैं और military वालों को मैं क पॉल भी कर दिया है तो फट अपट से चलके हैं military करनल को यहां पर छोड़ते हैं उसके बाद अभी हम लोग को स्पोलेटीशन के पास पीचाना है और उससे अपना गॉल्ड वापस लेकराना है क्योंकि उस पॉलेटीशन पर भरोसा करके हम लोगों ने उसको गोल्ड तो पर बाद में पता लगा क्यार वो बंदा तो लेस्टर के लिए काम करता है और तुम लोग यहां पर देख रहे हो गाइस military वाले हमारा स्वागत का निकले कड़े हुए हैं और यहां पर भाई हम लोग को अंदर तो बिल्कुल नहीं जाने देंगे तो मैं काम करता हूं military कैन यहां पर चाहेगा और यह चीज़ इसके लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं होगी तो यह काम करते हैं military कानल को यहीं पर चोड़ते हैं और सीधे चलते हैं उस पॉलेंटीशियन के पास तो अभी हम लोगों ने military कानल को यहां पर चोड़ते हो और यह लोग मिलिटरी कानल से बातचीत कर रहे हैं उसके बाद इसकी चैकिंग होगी उसके बाद military कानल को अंदर ले जाएंगे और military कानल यहां पर काफी अच्छी से रहने वाला है और उस की band बचा दूँगा तो अभी हम लोग यहां से चलते हैं और सीधे चलने वाला हैं भाई उस politician के mention पे और चलके मैं उससे बात कने वाला हूँ कि उसने हमारा gold क्यों लिया और मैं उससे ने अपना gold वापस मांगूंगा और अगर उसने gold देने से मना किया तो मैं उसको छोड आने वाला नहीं हूँ चाहिए आज Los Santos में कुछ भी हो जाए मैं अपना gold वापस लोगा ही लोगा साथ मैं उस politician को भी खातम कर दूँगा तो अभी हम लोग politician के mention पे बहुचने वाले हैं और फटा-फट से चल गया और politician से मिलते हैं मैं politician को नहीं काफी देर से call कर रहा हूँ चाहे कुछ भी हो जाए और तुम लोग यहां पे देख रहो गाइस यहां तो बहुत जादा security है और यह क्या चल रहा है भाई इन लोगों ने देखते हैं हमारे उपर गोलिया क्यों चलाना स्टार्ट कर दिया अभी मैं यहां पे बातचीत करने आया था भाई लड़ने नह आया था और तुम लोग सामने के साइट देख रहो यह सब इंडिया डॉन पे गोलिया चला रहे तुमारी तो ऐसी किता सी और यह security भी मिरको जानी पैचानी लग रही है यह diamond casino की security है यहां फिर लेस्टर के बंदे हैं और यह यहां पर क्या कर रहे हैं गाइस मिरको लग रह चला रहे हैं यहां पर पुलिस भी कभी भी आ सकती है तो मिरको जल्दी से निकलना पड़ेगो और तुम लोग यहां पर देखो या चारू तरब से बंदे आ रहे हैं मतलब लोग को पहले से प्लान था कि जैसी हम लोग यहां पर पहुचे सीधे हमारे उपर attack कर दे इंडि तो नहीं चोड़ने वाला तो ऑन्फ बाहर के सारे के सारे बंदेग मेरे कर जल्ती से अंदर जा रहे हैं और अंदर जाकि लोग खंग 나ए पोले इन अन्यारिको एक बार यहां देखर हो बाई कितने सारे बंदे हैं और यह मैंशन भी बहुत ही ज्यादा बड़ा है तो मिने पूरी के पूरे मैंशन में अच्छे से चेक कर लिया मिले को यहाँ पे politician कहीं भे भी नजर नहीं आ रहे है बस यहाँ पे security के बंदे आये चारे बहुत यह कहां कहां से आ रहे है पर एक second guys helicopter की कहीं से अवाज आ रही है और मैं यह pool के अंदर कहां चला गया तो मिले को ऐसा लग रहे है कि यहाँ पे policy आ गया यह पूरा पूरा लेस्टर का प्लान है तो जैसी में आपे बातचीत करने आया politician की security ने गोलिया चलाना स्टार्ट कर दिया उनको पता था कि अगर माइकल यहाँ पे गोलिया चलाएगा तो पुलिस का पढ़ना तो एक नॉर्मल सी बात है फटाफट से निकलना पढ़ेगा इसे पहले यहाँ पे और भी पुलिस आ जाए इंडिया नोर ने काम कर फटाफट से निकल अगर हम लोग यहाँ से निकले नी तो बहुत बुरी तरीके से बच जाएंगे यहाँ देख रहे हो भाई गाडिया कड़ी होई है तो एक सेगेंड पीछे के साइड एक महंगी से विंटेज कार खड़ी है इसको तो चोरी करना बनता ही है बाई से गोल्ड तॉमलोग बाद में लेंगे पर आज इसके विंटेज कार तो मैं पक्का चोरी करने वाला हूँ ये गाड़ी एको बहुत जादा सही लग रही है तो Indian Don का रही जल्दी से फटा-फट से आसे निकलना हो पड़े के यार Indian Don को भी बहुत जादा गोलिया लग गई चल्दी यल्दी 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 हम लोगो का आसे निकलना हो पड़े का गाइज यहां पुलिस आये चारी आये चारी है और यह गेट कैसे लॉक हो गया भाई फिरको चलती से भागना पटिका यहां पे देखो पुलिस ते पूरा का पूरा रास्ता गेर लिया है यह गाड़ी ना तूट जाए गाड़ी बहुत जादा सही लग रही है तो अब यह का का दिया था और यहां लोसांटोस की पुलिस प्लान करके हम लोग को पकड़ रही है रोट को ब्लॉक कर रहा है उनको क्या लगता है कि यह माइकल को पकड़ना इतना असान है माइकल को तो लेस्टर कुछ नहीं कर पाया तो यह लोसांटोस की पुलिस क्या चीज है एक काम क और एक गाड़ी नहीं है, भाई, कई सारी गाड़िया मेरा पीचा कर रही है, मेरे को जल्दी-अल्दी से यहां से निकल ना पड़ेगा, चो अभी अब लोग पुलिस यार काफी देर से भाग रहे थे, काफी देर से पीचा छोड़ा रहे थे, और अभी अचानक से पुलिस ने हमारा पीछा छोड़ दिया और अभी माइकल के पास लोसांटोस के पुले स्टेशन से कॉल आ है और माइकल को अर्जेंट पुले स्टेशन बुला है उन लोग ने माइकल को बुला है कि माइकल डरे ना वस वो माइकल से बाचीत काना चाहते हैं तो माइकल फटा-फट से पुलिस टेशन आ जाए वो भी तोरंट के तोरंट तो अभी मेरे को समझ में नहीं आ रहा है कि गाईज मेरे को करना क्या चाहिए क्योंकि अभी कुछ दिर पहले तक मेरे बीचे पुलिस पड़ी हुई थी और मैंने एक पुलिस टेशन के मेंशन पे अटैक किया उसके सारी सिक्योरिटी को मार दिया तो मेरे को लो सांटोस के पुलिस टेशन जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए कई ऐसा नहों कियार मैं लो सांटोस के पुलिस टेशन जाऊं और वहां पे वो लोग मेरे को अर्रेस्ट कर ले क्यों भी मैं कहीं पर जाता हूं वहां पे कुछ ना कुछ गडबड हो जाती है पर यार पुली स्टेशन से जब मेरे पास कॉल आया था तो उन लोग ने मेरे को बोला है कि उनको बस माइकल से बात करनी है और वो भी बहुत जादा जरूरी बात तो माइकल जल्दी से पुली तो यह काम करते हैं फटा पट से हम लोग चलते हैं पुलीश टेशन पर और चलके देखते हैं अब भी पुलीस वालों को माइकल से क्या काम हाई है कि ऐसा नहीं कि आर वहां पे कुछ गडबड़ी हो तो अभी लोग लोग संटोस के पुलीस टेशन पोह चिने वाले हैं यहाँ पर सोट के बंदे खड़े हैं तो अब भी मिरको थोड़ा सम्मल के जाना है तो एक काम करते हैं फटाफुट से अन्दर चलते हैं अब ही मुझे नहीं पता है कि यह जिए हैं कि बुराया और मुझे यहाँ को पे बजा रहा है इק सेकंड अंदर के साइट भी कोई नहीं है वाई यहाई वला ओफिस तो कभी खाली नहीं होता है यहाँ पे भी कोई नहीं बैटा है इसका मतलब यार यcken बाहर के साइट है मिरे को पता कर ना पढ़ेगा बाहर के साइट कफी सारे सोट के बंदें है उनसे एक बार पता करते हैं कि यहां की फोर्स कहा गई है तो अभी मेरी सोट के बंदे से बाचीत हो गये और अभी मैंने इसे पूछा कि यार सारे के सारे पुलिस वाले का है अंदर तो पूरा का पूरा पूरा पूरे स्टेशन खाली है तो यह बता रहे है कि यार यह बूरी स्टेशन माइकल के लिए खाली कर रहा गया है अब यह अंदर सिर्फ एक ही बंद है तो माइकल इस साइड में चले जा और यहां पे माइकल को एक पूलिस वाला मिलेगा और माइकल उससे बाचीत कर ले तो यह काम करता है फटटा फट से अंदर चलते हैं और गाइस यहां तू लेस्टर खड़ा हुआ है यह यहां भी क्या कर रहा है भाई ऐसा तू नहीं है कि यार इन लोग ने मेरे को धोका दे निकले हैं यहां पे बोला है भाई अगर ऐसा हुआ तो तेरे को भी ऐगर अधरे अर्ष्म को ह deepest मारूँ तुम डोनों को यही वे खतम पर दूं गा और इंडियं यहां को भी कणगार कुछ विस qa ना कर आदय को टिए इस वाले भाई पुलिस टेशन से पहार जा चुके हैं सिर्फ अभी हम लोग पुलिस टेशन के अंदर है तो मैं काम करता हूँ अपने हाथ में पहले मैं मिनी गण निकाल लेता हूँ और अब जाके लेस्टर से बात करता हूँ अगर कुछ भी घड़ बढ़ी हुई तो यही क लेस्टर बोल रहा है क्यार दोनों का फायदा है तो माइकल अराम से सुने तो लेस्टर बोल रहा है क्यार वो माइकल के साथ अभी लोसांटोज में कोई भी लड़ाई जगडा नी चाहता है वो चाहता ही क्यार माइकल अपना काम करे और लेस्टर अपना काम करेगा और यह अचानक से Lester इतना कैसे बदल गया और वो Michael के साथ कोई लडाई करना नहीं चाहता है तो मैंने इसको बुला कि यार मैं तो इससे अपना बता लेकर रहा हूँगा चाहे जो भी हो जाए तो Lester बोल रहा ही कि यार Michael का अभी तक जो भी नुकसान हुआ है ये सारे का सारा नुकसान चुकाने के लिए तयार है पैसा और गोल देने के लिए भी तयार है बस माइकल से अभी वो लडाई नहीं करेगा चाहे कुछ भी क्यों न हो जाए और इसलिए वो लोसांटोस के पुले स्टेशन आया है ताकि माइकल और लेस्टर का यहाँ पे समझोता हो जाए ये लोग एक फॉर्म बगरे की बात कर रहे है और ये लोग बोल रहे है कि यार माइकल और लेस्टर दोनों लोसांटोस के पॉलिटीशन गॉर्मेन के सामने जाके एक पेपर साइन कर दे उसके बाद ना माइकल लेस्टर के उपर अटाक करेगा और लेस्टर ना माइकल के उपर अटाक करेगा लेस्टर लो सांटोज में अपना काम करे अराम से रहे और लेस्टर भी अपना काम करेगा तो मेरे को समझ नहीं आ रहा है guys अचानक से एक दो दिन में लेस्टर को हो क्या गया या तो ऐसा है कि यार माइकल की पूरी की पूरी टीम बापस आ चुकी है और सारे बंदिना एक से एक खतानाक है इसलिए लेस्टर यार बहुत जादा डर गया है Lester को भी समाथ आ चुका है कि Michael से लिड़ना मुश्किली इनी अबी इना मुंकिन है और इसको खतम भी नहीं कर सकता है पर यार जो भी हो मुझे लगता है कि मिरको ना Lester की बात माननी चाहिए क्योंकि Lester बूल रहे कि अगर मैंने Lester की बात मानी और उससे समझोधा किया तो माइकल के पीछे अभी तक जितनी भी पुलिस पड़ी थी जितने भी क्राइम थे सारे के सारे हट जाएंगे साथी साथ military colonel के उपड़ से भी सारे क्राइम हट जाएंगे और military colonel को उसकी post भी मिल जाएगी तो ये चीज सबसे ज़ादा बढ़िया हुए है और मैने लेसर से पूछा कि यार वो मजाग तो नहीं कर रहा है कि यार मैं पेपर को साइन कर दू मैं इसके साथ समझाओता करूँ और बाद में ये मेरे को धोका दे तो लेस्टर बोल रहा है कियार हम लोग सबके सामने लो सांटोस की मीडिया के सामने वेपर साइन करेंगे चुकि लो सांटोस में हर किसी को बता है माइकल को इसने कुछ देर बाद वाइट हाउस पे बिला है क्योंकि लेस्टर के पास बहुत जादा पैसा है पर अभी मैं लेस्टर की बात मानने वाला हूँ अगर लो सांटोस में मैं अराम से रहूंगा तो मैं दुबारा से बिजने स्टार्ट कर सकता हूँ बहुत सारे काम कर सकता हूँ और हो सकता है प्लैनिंग वगेरा करके धीरे धीरे हम लोग लेस्टर को भी खतम करते हैं और किसी को पता भी न लगे तो अभी यह काम करते हैं फटावट्स हम लोग यहां से निकलते हैं और एक सिकिंड गाइस अभी तक यहां पे फोर्स का कोई भी बंदा नहीं था और अचानक से इतने सारे निकल के आ गए कि यह ऐसा तो नहीं है कि यह सारे के सारे अंदर छुपके बैटे होए थे कि माइकल अटैक करेगा उसके बाद यह निकल के माइकल को अरेस्ट करेंगे भाई यह लोग क्या क्या करते रहते हैं मिरको नहीं बता पर अभी मिरको फटाबट से यहां से चलना है और चलके आर अपनी टीम से बात करें उसके बाद कुछ देर बाद मिरको वाइट आउस पे जाना है वहाँ पे बहुत सदा मीडिया होगी वी आईपी ले होगे और प पड़ापट से चलके अपनी टीम से बात चीत करते हैं और लोग उसे पता करते हैं किया हम लोग को लेश्टर के साथ डील करनी चेह नहीं करनी चेह चूंकि लेश्टर ना मुझे अभी बहुत सदा डरा हुआ लग रहा है और लेश्टर को बताए किया अभी माइकल के वाचीत करे और फ्र crackers बैंकल को इन Ivan वेस्टा करते हम उसे पता कर दो और enlarều को सारी बात है पबताते तो माय बैंने इन्वाने पूरी और जैसी में इनको लेस्टर की बात पताई इनलोकों साप्साप मेना करते कोई डील करना चाहते है लेश्टर को ख़त्म करना चाहते है भी crime लगे हैं सारे के सारे crime को हटा देगा military general को उसकी power मिल जाएगी उसकी post मिल जाएगी और हम लोग को बहुत जादा पैसा मिलेगा क्योंकि अभी तक हमारा बहुत जादा नुकसान हुआ है और पैसा मिलने के बाद ऐसा नहीं है कि हम लोग सब कुछ भूल जाएंगे और Leicester के साथ दोस्ती करेंगे मैं Leicester से अपना बदला चुन-चुन के लोंगा मैंने लोग को बोला कि हम लोग थोड़ा टाइम रुक कर खतरनाग वाला प्लान बनाएंगे अपनी गैंग को अपनी टीम को खतरनाग करेंगे और उसके बाद Leicester को और उसकी टीम को खतम कर देंगे और अभी हम लोग को देखना भी तो है यार Leicester करना क्या चाता है क्योंकि अगर मैंने Leicester की बात नहीं बानी तो तुम लोग को बताए कि यार Leicester के पास अभी बहुत सादा पापर है वो कुछ भी कर सकता है तो अभी हम लोग उसकी बात मान नीचे और अभी लोग मेरी बात समझ गये और मैंने लोग उसके पूछा कि यार डगन बॉस कहाँ पे है तो फ्रैंकल बता रहे कि यार उसके पास एक कॉल आया और वो सीधे अपने मेंशन पे चला गया और काफी टाइम हो चुका है वो यहाँ पे आया ही नहीं है तो मुझे लगता है कि यार गाईज मेरे को एक बाद डगन बॉस के मेंशन पे जाके चेक करना चाहिए क्योंकि उसके मेंशन पे तो अभी कोई होता ही नहीं है वहाँ की सारी सिक्योरिटी को तो बहुत पहले हम नहीं खतम कर दिया था तो अभी मैंने इन तीनों को बोल दिया है क्यार तुम लोग आच्छे से बाचीत कर लो मैं एक बार डेगन बॉस को लेकर आता हूँ उसके मेंशन पे जाके देखता हूँ तो एक काम करते हैं फटा बटस हम लोग यहां से सीधे डेगन बॉस के मेंशन पे चलते हैं और चलके उसको देख कर आते हैं कई ऐसा ना हो क्यार वो मुसीबत में फस जाए और अभी डेगन बॉस यार हमारा बहुत अच्छा दोस्त है उसने भी माइकल की बहुत जादा हेल्प किया तो हमें भी यार उसकी हेल्प करना तो बनता ही है तो फटा-फट से उसके मेंशन पे चलते हैं और फ्रैंकल बता रहा है कि यार वो अपने मेंशन की तरह भी जा रहा है तो मेंचे को वो यहीं पे मिलना चाहिए फटा-फट से मेंशन पे जाके चेक करते हैं और एक सिकेंड गाईस यह क्या चल रहा है भाई यहाँ पे तो बहुत सारे बंदे नसर आ रहे है और नीचे के साइड डगन बोस बैटा है और उसने सरेंडर कर रखा है यहाँ पे डगन बोस बात करने आया या फिर लड़ने आया यह तो नहीं बता पर यह वाला मेंशन तो डगन बोस का है पूरी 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 प्रुपर्टी उसी की है मुझे लगता है कि यार पका उसकी प्रुपर्टी में कोई और घुस रखा है और Daegan Boss शायद ही बात करने आया होगा और इन लोगे ने Daegan Boss को यहाँ पे पकड़ लिया इसी लिए Daegan Boss इतने टायम से गाए वह और वो अपना फोन भी नहीं उठा रहा पर माइकल के होते वए भाई उसको कोई हाथ भी नहीं लगा सकता मैं सबको बहुत ही बुरी तरीके से मारने वाला हूँ भाई इन लोगों ने हमारे दोस्त के उपर एम करते रही तो ऐसे किते से निकल यहां से पर डगन बॉस के उपर एम कैसे किया हैं लोगों ने मैं किसी को नहीं छोड़ने वाले एक काम करते हैं फटावर्ट से हम लोग पीछे के साइड चलते हैं मिलको लगता है कि यार पीछे के साइड भी काफी सारे बंदे हैं मिलको डगन बॉस को जल्दी से जल्दी बचाना पड़ेगा और वो तो अच्छा रहा है यार फ्रैंक लिए मिलको बता दिया कि डगन बॉस बहुत टाइम से गाइब है नी तो हम लोग को उसका पता नहीं लगता हम उसको बस कॉली करते रहते हैं और यहां देख रहे हो गाइस यह लोग तो भाई पूरे भर के आ रखे हैं वेसी लोग है कोन यार यह लोग लोसांटोस के तो बिल्कुल भी नहीं लग रहे लो सान्टोस के बाहर के लग रहे है कि एसा तुने एक या डगन बॉस की प्रोपर्टी पे लोग कबजा करने आये है क्योंकि ये प्रोपर्टी ना बहुत टाइम से खाली पड़ी हुई थी इसलिए शायद ये लोग यहाँ पे आ गया और वो देख रहे हो भाई वो बंदा तो कहा उपर चड़ती निकने आ से भाई ये लोग चारों तरफ से आ रहे हैं मेरे को थोड़ा से कबर मेरे ना बढ़ेगा बहुत जादा गोलिया बढ़ रहे हैं और एक तरफ से बंदे आ रहे हैं किसी को नहीं छोड़ने वाला भाई मैं सब को खतम करने वाला हूँ उसके बाद डगन बॉस से पता करूँगा कि यहां पे चल क्या रहा है और ये बंदे कौन है एक सेकंड यार गन मेरे को दूसरे नहीं बढ़ेगी ये वाली गन मेरे बहुत ही जादा अराम से गोलिया चल रही है अभी आजो बेटा अभी मैंने एक केम ले रखी है अभी जो मेरे सामने आएगा मैं उसको मारने वाला हूँ तो वह भी मेरे को आगे से काफी जादा गोली चलने की अवास आ रहे है और एक सेकेंड भाई माइकल के आते यहां पर डगन बॉस ने गोलिया चलना स्टार्ट कर दिया और डगन बॉस अकेला रही है अभी वो हमारी टीम का से माइकल का फ्रेंड है तो भाई डगन बॉस अगर प्रॉब्लम में होगा माइकल इसकी हेल्प करने जरूर आएगा भाई डगन बॉस ने हमारी एक बार जान बचाई और आज हम लोग ने डगन बॉस की जान बचा ली और एक सेकेंड यह गोलिया कहां पे चला रहा है तेरी दो ऐसकी तासी भाई पीचे से छुप छुप के लोग अटाक कर रहे है तुमारी दो भाई कोई नहीं बचने वाला इनको मुझे लगता है कि यार अभी माइकल के बार में नहीं पता है क्यार माइकल क्या चीज है और एक सेकेंड डगन बोस यहां पे क्यों बैट गया भाई किसी से डरने की जुरत ने अभी जो भी आएगा वो मेरे हाँ से बहुत बोरी तरीके से मरने वाला है बिटा आजो कहां पे तुम्हारी तो ऐसी किता शी सारे के सारे खतम होगये क्याँ अभी तो यहां पे बोहुत सारे बंदे थे पर अभी मुझे लगता है we नहीं सारे के सारे बंदों को खतम कर दिया अब ये काम करते हैं फटाबट से डेगन बॉस के पास चलते हैं और पता करते हैं कि आखिरकार ये बंदे कौन है और यहाँ पे करने क्या आये थे तो अभी मेरी Dragon Boss ने हम पर बाटचीद हो गया और Dragon Boss में ने पूछा कि यार आखिरकार यह बंदे कौन है और इन लोगे नहीं इसको पकड़ा क्यूँ था तो Dragon Boss फोल रहे है कि यार इसके पास call आया है कि यार इसके mention पर किसी ने कबजा कर लिया है इसकी property पे कबजा कर लिया है इसके सारे business पे कबजा कर लिया है और जैसी इसको ये बात पता लगी इसको लगा कि शायद ये काम एलरू भी होका होगा और ये सीधे यहाँ पे आ गया और ये अपने team को भी नहीं लेकर आया ये अकेला यहाँ पे इसको लगा ये बातचीत करेगा और सारी चीश ठीक हो जाएगी पर ये बंदे तो कोई और ही थे भाई इन लोग ने डगन बोस की property पे कबजा कर दिया क्योंकि बहुत टाइम से ये property बंद पड़ी हुई है और डगन बोस का कोई छोटा मोटा business नहीं है बाई drugs का लोसांटोस का सबसे बड़ा business है और ये सबसे बड़ा business man है तो इन लोग ने सोचा कि डगन बोस अकेला है आसानी से कबजा कर सकते हैं पर इनको नहीं पता है क्या डगन बोस का best friend Michael है पहले हां Michael की ये जान लेना चाहता था पर अभी Michael का बहुत अच्छा दोस्त है और अभी डगन बोस का जो भी दुश्मन होगा वो Michael का दुश्मन है तो अभी मैंने इन सब को खतम कर दिया अभी उनके बारे में हम लोग को जादा कुछ information नहीं है बस डगन बोस बोल रहा है कि ये लोग जादा बड़ है और अगर हम लोग यहाँ पे रहेंगे तो कोई भी यहाँ पे कफजा नहीं कर पाएगा तो डगन बोस एक काम कर फटा बट से यहाँ पे आजा और मुझे लगता है कि हम लोग को नहीं यहाँ पे security भी लगा दे नीचे क्योंकि अभी एक गांग ने कफजा किया है हो सकता है अभी दूसरी गांग आजाए क्योंकि यहाँ पे जो तुम लोग को बड़े वड़े से खेद दिखाई दे रहे हैं यह सारे के सारे डगन बोस के खेद है तो डगन बोस के बास बहुत जादा प्रोपर्टी है और माइकल को वाइट हाउस पे बुला है? लेसर बोल रहा है कि माइकल पड़ से वाइट हाउस पे आज और रह दो मना कर रहा थक है और अभी दौस स हमच शूख है। मैगल को जैसा ठीक लगे माइकल बिल्कुल वैसा ही करे अवाग क्याष् यह रहा हमारा भाई Los Santos का सबसे expensive mention और मैं सोच रहा हूँ कि यार सब कुछ ठीक होने के बाद क्यों ना हम लोग Michael की family को इस वाले mention पे रखें वो भी बहुत जादा security के साथ क्योंकि यार ये वाला mention ना यार बहुत ही जादा प्यार है बस हम लोग को security का ध्यान देना है और हम लोग याँ पे आके रह सकते है तो guys mention तो बहुत ही जादा सही है तो इस वाले mention को भी हम लोग यूज में जरूर लेंगे बागी डगनबॉस पटाफट से हाँ पे बैठ अभी हम लोग को white house पे जाना है और white house पे जाके उस paper को sign करना है उस paper को sign करने में हमारा भी फायद होगा लेस्टर अभी हमारे पर कोई attack नहीं कर सकता है अगर लेस्टर ने कोई भी attack किया तो हम लोग Los Santos की government में जाके उसकी complain कर सकते है और उसके बाद government लेस्टर को छोड़ने वाली नहीं है इसलिए जब मैं हम पे paper बगिरा sign करूँगा तो हम पे बहुत सदा media होगी और Los Santos के VIP भी होगे और सब के सामने हम लोग paper sign करने वाले हैं तो वही काम करते हैं फटबर से white house चलते हैं और चलके आज सारी matter को खतम करते हैं तो ओभी हम लोग white house बहुत से नहीं वाले हैं फटबट से चलके यार white house पे चलके देखते हैं क्यार यहां पे कितने लोग आये हैं वैसे Leicester ने बुलाया है तो यहां पे बंदे तो बहुत जादा हैंगे और guys यहां पे तो बहुत सारे बंदे हैं यार मतलब जितने बंदे भाई President के election के टाइम पे आते हैं यहां पे बिलकुल उतने ही बंदे हैं तो डगन बोज भाई किसी के उपर गोली नहीं चलाने हैं किसी को भी नहीं मार रहे हैं क्योंकि अगर यहां पे कुछ भी गड़ड होती है तो सारा metric खराब हो सकता है और Los Santos की force हमारा पीछा नहीं छोड़ेगी क्योंकि आपे बहुत सारे VIP हैं मेरे को बस चुप चाप से यहां पे जा रहा है और जो भी पेपर है यहां पे बस उसको sign करना है ताकि हमारे बीच में कोई भी मेंटर नहीं हो हम भी लोग सांटोज में अराम से रह पाए अपने काम कर पाएं मेरे को बहुत सारे काम करने हैं और लास्ट में सबसे जरूरी काम लेस्टर को एकके करके उसकी गैंग के साथ खतम करना मतलब लेस्टर की जो गैंग है उसको एकके करके खतम करना है और लेस्टर को भी छोड़ने है, लेस्टर को सबक तो ज़रूर शिकाना है, पर अभी टाइम हे उससे हाथ मिलाने का, तो एक काम करते हैं फटबट से आगे के साइट चलते हो और चलके भाई पेपर्स को साइन करते हैं यहां तुम लोग देख सकते हो लेसल खड़ है और सामने उसने लो सांटोस के सारे वी आईपी लो सांटोस के मीडिया और पॉलिटीशन को भुला रख है तो मुझे लगता ह लेसल ने तो पेपर पे साइन करते हैं अब सिर्फ माइकल बचा हो है और तुम लोग यहां देख सकते हो यह लो सांटोस का काफी बड़ा पॉलिटीशन है और इसके हाथ में फाइल है मुझे लगता है कि शायद यहीं पेपर है तो एक काम करते हैं फटबट से इसको साइन करते हैं तो अभी मैंने पेपर को यहार साइन कर दिया और मैंने अभी यहां पे सब को बता दिया है कि यहार लेस्टर और मेरे भी जो भी चल रहा था अभी सब को चीज ठीक हो गई है मैं लेस्टर को कोई नुक्सानी पहुचाओंगा और लेस्टर मुझे कोई नुक्सान से रहेंगे और यहां देख रो लो सांटोस की पब्लिक इस काम से काफी खुश लग रही है यहां पे काफी जादा मीडिया फोटो अगरा क्लिक कर रही है तो मुझे लगता है कि गाइस अभी हमारा काम यहां पे हो चुक है तो अभी हम लोग फटाफट से यहां से निकलते है और अच्छारा डगन बॉस मेरे पीछे नहीं आया डगन बॉस वहीं पे है तो अभी फट अफट से हम लोग यहां से निकलते हैं और यहां पे बलड कैसा निकला है भाई मेरे को नहीं पता अभी हमारा यहां पे काम हो चुका है लेसर जो भी अपनी स्पीच बगरा देगा वहां पे देता रहेगा अभी हम लोग यहां से निकलते हैं और सीधे चलते हैं माइकल के मेंशन पे तो अभी हम लोग ने डगन बॉस को भी बेठा लिया है और डगन बॉस अभी पीछे के साइट बेटा है चले गोई दिक्कत की बात नहीं है अभी फड़बर समलोग यहां से निकलते हैं अभी लोग सांटोस में सारी चीज ठीक हो गई है अभी अपने को टेंशन लेनी की सुरुत नहीं है ना लोग सांटोस की पुलिस से खतर है और ये सारी चीजे ना मैंने military kernel के वज़े से ही करी है क्योंकि military kernel को एक बार उसकी पापर्स मिल जाए वो दुबारा से military kernel बन जाए उसके बाद तो हम लोग Los Santos में कुछ भी कर सकते हैं तो यह काम करते हैं फटाबट से हम लोग यहां से निकलते हैं और सीधे चलते हैं माइकल के घर पे तो अभी हम लोग माइकल के घर के पास पहुचने वाले हैं फटाबट से माइकल के घर पे चलते हैं और अभी हम लोग Los Santos City में अराम से रहने वाले अब भी अपने को टेंचन लेने की कोई भी सुरुषत नहीं है और अब भी हम लोग को पुलिस से भी खत्रा नहीं है तो फटा-फट से माइकल के घर पे चलो और एक सेकंड ये फ्रैंकल नहीं आ क्या कर रहा है और माइकल के घर के बार वाल पे बाई स्टीकर्स लगा है यहां पे भी स्टीकर है तो मैं काम करता हूं फटा बटर से मैं बात करता हूं और फ्रैंकल से पूंसता हूं कि-स टीकर किस ने लगा है तो ब्यू При रही कियार लेस्टर ना प्रेसिदेंट के एलेक्शन के खड़ा हो रहा है इसलिए उसने पूरे लो सांटो सिटी में अपने स्टीकर्स लगाने को बोले हैं और माइकल के घर के आसपास तो बहुत सारे तो मुझे समझ में आ चुक है लेस्टर ये समझोता क्यों कर रहा था उ क्योंकि वो लो सांटोस का नया प्रेसिदेंट बनना चाहता है और वो लो सांटोस में कोई दभाई नहीं चाह रहा था इसलिए उसने माइकल के साथ हाथ मिलाया और मुझे लग रहा था कि यार लेस्टर में से डर गया मतलब लेस्टर ने ये पूरा का पूरा प्लान बना जो भी इसने प्लान बनाये ना उसके प्लान में इसी को फसाना है इसको मैं छोड़ने वाला नहीं हूँ मैं सोच रहा हूँ कि अभी तो कुछ भी हो जाए मैं लेसर को छोड़ने वाला नहीं हूँ उसने खतरनाक वाला प्लान तो बनाया पर उसके प्लान में मैं उसी को फसा सब्सक्राइब करता होगा तो ही काम करते हैं फटाबट से मिलिटरी कैनल के पास चलते हैं और मिलिटरी कैनल से बात सीथ करते हैं